Hello guys, welcome back to my new video and welcome back to my SK fashion lifestyle channel. Teachers के लिए सिंपल एंड इजी टिप्स है। बाकी आप सब teachers हो, मुझसे बेहतर जानते हो। अगर आप नए नए teacher हो, स्कूल जाना शुरू करे हो या फिर कर चुके हो तो आपके लिए ये टिप्स थोड़ी बहुत तो काम आ ही जाएगी। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मुझसे पहली बार मिल रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोस सबसे पहले मिले। अगर आपको आज की बताई हुई टिप्स पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। से teachers को मैट एंड सिंपल लुक वाले हेयर बैंड्स यूज़ करना चाहिए, जो कि इस तरह के मैट कलर्स में रहेंगे। आप चाहे तो ब्लैक कलर के हेयर बैंड्स का भी यूज़ कर सकते हैं। पैक था मेरे पास हेयर बैंड्स का जो कि सिर्फ और सिर्फ थर्टी रुपीज़ का था और इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगी थी मुझे। मुझे लगता है कि इस तरह के हेयर बैंड्स teacher को काफ़ी ज़्यादा पसंद आएंगे। स्कूल में अगर आप पार्टी फंक्शन के लिए रेडी हो रहे हो या फिर आपको स्कूल पार्टी के लिए कुछ hairstyle करना हो तो आप इस तरह के हेयर बैंड्स यूज़ कर सकते हैं। पर्ल्स वाले हेयर बैंड जो है वो थोड़ा सा पार्टी वेयर में भी जाते हैं और सिंपल लुक में भी अच्छे से जा सकते हैं। इस तरह के ब्लैक प्लेन हेयर बैंड्स भी आप अपने बालों में यूज़ कर सकते हैं। पर्ल्स वाला हेयर बैंड है जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रिटी एंड सिंपल लग रहा है, तो इस तरह का हेयर बैंड भी आप किसी भी कलर में यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मेरे पास इस तरह के ग्लिटर वाले हेयर बैंड्स हैं जिनको teachers किसी भी फंक्शन या फिर पार्टी में यूज़ कर सकते हैं स्कूल के लिए। इसके अलावा ऑप्शन में मेरे पास कुछ हेयर क्लिप्स है। इस तरह के मैट एंड प्लेन कलर के हेयर क्लिप्स आप यूज़ करेंगे तो अच्छा लगता है, लेकिन आप स्टोन्स वाले, ग्लिटर वाले, बहुत ही ज़्यादा चमकीले हेयर क्लिप्स ना यूज़ करें। बाकी आप अपनी पसंद के हिसाब से किसी भी तरह का हेयर क्लिप यूज़ कर सकते हैं। और ऑप्शन में हेयर क्लिप है इस तरह के पिंक कलर वाले, ब्लैक कलर वाले या फिर ब्राउन कलर के हेयर क्लिप्स आप अपने लिए यूज़ कर सकते हैं। सही ये डिज़ाइनर हेयर क्लिप भी लग रहा है, पार्टी वेयर के लिए भी ठीक रहेगा और डेली वेयर के लिए भी ठीक रहेगा। तो मुझे ये ऑप्शन अच्छा लगा डेली यूज़ के लिए, इसीलिए मैंने इसको भी इस किट में ऐड कर दिया। सेफ्टी पिन्स भी मैंने इसमें ऐड की है, ज़रूरत पड़ने पर आपके काम आएगी। मैंने यहाँ पर ब्रेसलेट के लिए कुछ ऑप्शंस रखे हुए हैं। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा कॉमन है इस तरह के ब्रेसलेट। अगर आप इस तरह का ब्रेसलेट यूज़ करना चाहें तो यूज़ कर सकते हैं।
ऐसे दिखने वाले ब्लैक कलर के ब्रेसलेट हर किसी के हाथ में अच्छे लगते हैं। बहुत सारे teachers या फिर कॉलेज गोइंग गर्ल्स इसको यूज़ करती है, इसीलिए सबसे पहले ऑप्शन में मैं आपको
यही दिखा रही हूँ। नेक्स्ट आप इस तरह का ब्रेसलेट भी यूज़ कर सकते हैं जो कि इस तरह का थोड़ा सा स्टाइलिश लुक में लगेगा। आप अपनी लाइफ में हमेशा स्टाइल लुक क्रिएट करने की कोशिश करते हो तो भी आपके लिए ये सही रहेगा। सिंपल वे में जो कि आपको वॉच की तरह भी नजर आएगा और एक ब्रेसलेट का भी काम करेगा। एक हाथ में वॉच नहीं पहनना चाहते, किसी तरह की चूड़ियाँ नहीं पहनना चाहते, वॉच जैसा दिखने वाला ब्रेसलेट पहन सकते हैं। ये आपके हाथों को डिफरेंट लुक देने में हेल्प करता है। सिंपल चेन वाला ब्रेसलेट मैंने आपके लिए चूज करके रखा है। ये बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा सिंपल, अगर आप छोटी उम्र में ही टीचिंग कर रहे हो, अगर आप न्यू न्यू अगर आप एक न्यू न्यू teacher हो, बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहना पसंद करते हो, काफ़ी ज़्यादा सिंपल रहना पसंद करते हो, तो आपके लिए इस तरह का ब्रेसलेट परफेक्ट रहेगा। चाहे तो अफोर्डेबल प्राइस में इस तरह की वॉच ट्राई कर सकते हैं। ये आपको दो सौ, ढाई सौ रुपये में ईजिली मिल जाती है। अगर आप ऐसी वाली वॉच यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप किस कलर की वॉच पहन रहे हो। अगर आप इसी वॉच को ग्रीन कलर में या फिर ब्लू कलर में पहनोगे तो बिल्कुल भी आपका लुक इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा जितना ज़्यादा इस तरह के मैट कलर्स में अच्छा लगता है। कितनी भी सस्ती वॉच अपने हाथ में डालो, डिपेंड करता है कि आप कौन से कलर की वॉच पहन रहे हो। अगर आप इसके अलावा ब्लू कलर या फिर रेड कलर, ग्रीन कलर और yellow colour, sky blue colour की वॉच पहनेंगे तो आदर्श आपके हाथ में इतना ज़्यादा अच्छे नहीं लगते। सस्ती होने के बावजूद भी ये आपके हाथों को बहुत अच्छा लुक दे सकती हैं। अगर आपके स्कूल में कोई फंक्शन हो या फिर कोई पार्टी हो तो इस तरह की वॉच आप वेयर कर सकते हो। ये भी आपको बहुत कम प्राइस में मार्केट में मिल जाएगी। नेक्स्ट मेरे पास ब्लैक कलर की ही एक स्मार्ट वॉच है, ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहती है, आप चाहे तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं। रिंग्स के लिए आपको मार्केट में बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, इसलिए मैं यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ दो ऑप्शन दिखा रही हूँ। एक है यहाँ पे डेली यूज़ के लिए सिल्वर कलर में स्टोन्स के साथ, जो डेली वेयर के लिए परफेक्ट जा सकती है, और दूसरा है यहाँ पे गोल्डन कलर में स्टोन्स के साथ, जो कि पार्टी फंक्शंस के लिए जा सकती है। तो ये दो ऑप्शन मैं आपके लिए रख रही हूँ। बाकी मुझे लगता है कि आपके पास रिंग्स के लिए बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, तो इसके लिए वीडियो लेंथी करना इतना ज़्यादा मुझे सही नहीं लग रहा, इसीलिए मैं यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ दो ऑप्शन दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बहुत ही सिंपल सेट है जो स्कूल teachers के लिए परफेक्ट जा सकता है। नेक्स्ट इस तरह के टॉप्स एंड लॉकेट्स बेस्ट रहते हैं teachers के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे आप इस तरह के चेन एंड लॉकेट्स को भी वेयर कर सकते हैं सिंपल लुक के लिए। मेरे पास मैरिड teachers के लिए एक ऑप्शन है जो कि नेकलेस है। हर ड्रेस पे इस तरह का नेकलेस परफेक्ट जा सकता है मैरिड teachers के लिए। सबसे पहले इयरिंग्स के लिए मैं हर teacher को रिकमेंड करना चाहूँगी और वो है सीजर्स। चाहे सीजर्स के रिंग्स हो, चाहे सीजर्स के इयरिंग्स हो, चाहे वो सीजर्स की कोई jewellery हो गले में पहनने वाली। तो सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगी सीजर्ट का jewellery. तो यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन में है, सबसे बेस्ट ऑप्शन में है सीजर्ट का इयरिंग्स, जो आपके हर तरह के और हर कलर के ड्रेसेस पे परफेक्टली जाते हैं। सीजर्ट आपके लिए एक ऐसा ऑप्शन है जो हमेशा ट्रेंड में रहता है और हमेशा स्टाइल लुक देता है। सबसे पहला ऑप्शन मैं आपको यही दूंगी, आप जितना हो सके उतना सीजर्ट की तरफ जाओ अपने teachers लुक के लिए। एक बार सीजर्ट की रिंग, इयरिंग्स एंड ब्रेसलेट्स और गले के कुछ नेकलेस आप सीजर्ट के ट्राई करो, आपको यही सबसे ज़्यादा बेस्ट लगेंगे। लेकिन इसके अलावा बहुत सारे लोगों को अलग-अलग तरह की इयरिंग्स, अलग-अलग के लुक्स पसंद आते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे और भी कुछ ऑप्शंस रखे हैं, जिन पे थोड़ा सा ब्लैक मेटल में बहुत सारा ट्रेंड में चलता है इस तरह का इयरिंग्स, तो आप इस तरह के इयरिंग्स को अनारकली फ्रॉक पे वेयर कर सकते हो। देखोगे तो इन दोनों इयरिंग्स के अलावा आपको इनमें से कोई भी इनकी टक्कर का नहीं मिलेगा। आज की वीडियो में जितने भी इयरिंग्स मैं आपको दिखा रही हूँ उनमें सबसे ज़्यादा आपको यही पसंद आएगा और मैं भी आपको यही रिकमेंड करना चाहूँगी। सीजर्ट की jewellery जितना आप ट्राई करोगे उतना आप अच्छे लगोगे। इस तरह की इयरिंग्स भी मार्केट में बहुत ज़्यादा सेल होती है, जिसको बहुत सारी लड़कियां आजकल पसंद कर रही है। वो ऑप्शन में मैंने इनको नहीं रखा, इसको वाली इयरिंग्स मैं teachers को रिकमेंड नहीं करूंगी। इनको मैंने यहाँ पे इसीलिए रखा क्योंकि जितनी भी इयरिंग्स मैं आपको दिखा रही हूँ उनमें से सबसे ज़्यादा मतलब वेस्ट लगेगी teachers के लिए, तो आप इस तरह की इयरिंग्स ना पहने। आज की वीडियो में teachers के लिए कुछ पहनने के लिए भी दिखा रही हूँ, तो मैं आपको ये भी दिखाना ज़रूरी समझती हूँ कि आप इस तरह की इयरिंग्स teachers को पहननी नहीं चाहिए, फिर भी आप अपनी पसंद के हिसाब से किसी भी तरह का फैशन कर सकते हो। तो आप अपनी मर्जी के हिसाब से किसी भी तरह की jewellery पहन सकते हो, लेकिन अगर रिकमेंड करने की बात आए तो मैं आपको इस तरह की jewellery पहनने से मना करूंगी।
नेक्स्ट मैंने यहाँ पे छोटे से टॉप्स रखे हुए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रिटी एंड स्मार्ट लुक देते हैं teachers को। किसी भी कलर में आप किसी भी तरह की कुर्ती वेयर कर रहे हो, कॉटन की कुर्ती हो, चुंदरी की कुर्ती हो, साड़ी हो, किसी भी तरह का आपका ड्रेस हो, हर ड्रेस पे ये वाले टॉप्स मैच कर जाते हैं, सूट कर जाते हैं, इसीलिए ये भी मैं teachers को हाईली रिकमेंड करना चाहूँगी। और ये बहुत ही ज़्यादा सस्ते मिलते हैं, तीस से चालीस रुपए में मार्केट में आपको इस तरह के टॉप्स आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ पे छोटे से टॉप्स मैंने ऑप्शन में रखे हुए हैं जो कि मार्केट में पाँच से दस रुपए में आपको ईजिली मिल जाते हैं। इसे मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी पर्ल्स वाले टॉप्स। इसकी एक टॉप पता नहीं कहाँ गिर गई हैं और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल रहते हैं, पाँच से दस रुपये में ईजिली मार्केट में आपको ये मिल जाते हैं। तो गाइज़ यही था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा हो, इनमें से किसी भी तरह की कोई भी jewellery आपको अच्छी लगी हो, आइडियाज़ अच्छा लगा हो, टिप्स अच्छी लगी हो, तो जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। स्क्रीन पे दिखने वाले सारे वीडियोस teachers के लिए ही हैं। अगर आपको इनमें से किसी भी वीडियो में इंटरेस्ट है तो आप उसी वीडियो पे क्लिक करके फुल वॉच कर सकते हो। इसके अलावा आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। See you soon, bye bye.